दोस्तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ कब्ज की बेष्ट आयरुवेदिक और होमियोपेथिक दवा दोस्तो जो लोगों को आयरुवेदिक दवा सूट करती है वो आयरुवेथिक दवा ले सकते हैं और जिनों होमियोपेतिक दवा सूट करती है वो हमियोपेतिक दवा ले सकते हैं और कब्ज की समझ से छुटकारा पा सकते हैं तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं न दवाईयों के नाम दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके दोस्तों अगर आप हमारे दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर कर दिजेगा तो चलिए दोस्तों पहले हम आपको बताते होमियोपेथिक मेटिसिन के बारे में दोस्तों अगर आपको कबज की समस्या रहती है तो आप हेपडेको की लैक्सोस और पाउडर ले सकते हैं दोस्तों आप इस पाउडर को एक चमस गरम पानी में रोज रात को ले इससे आपको कबज की समस्या से रहात मिलेगी दोस्तो होमियोपेथि की दूसरी जो दवा है वो है बैरोनिया 200 दोस्तो आप दो बुंद रोज सुबह इस दवा को ले इससे आपको कब्ज की समस्या में रहात मिलेगी दोस्तो तीसरी जो दवा है वो है फुलम्बियम मेटालिकम 200 दोस्तो आप दो बुंद रोज रात को इस दवा को ले इससे आपको कब्ज की समस्या में रहात मिलेगी दोस्तो ये तो हो गई होमियोपेथी के दवा जिससे लेकर आप कब्ज की समस्या से छुटकर आपा सकते हैं दोस्तो अब हम आपको बताते हैं उन आरवेदिक दवावे के बारे में जो कब्ज की समस्या में बहुत फैदेमन होती है तो चलिए जानते हैं उन दवाईयों के नाम मों के बारे में दोस्तो पहला जो दवा है वो है सुद्धी चुन दोस्तो सुद्धी चुन कप्ष के मरीजों के लिए एक रामबान दवा है दोस्तो जो दूसरी दवा है वो है त्रिफला चुन दोस्तो तीसरी जो दवा है वो है दिब चुन दोस्तो चौती जो दबा है वो गैसो हरी चूर दोस्तो पांच मी जो दबा है वो है इस्वगोल भुसी दोस्तो कब्ज के मरीजों के लिए ये पांच आर्विक दबा बहुत फायदेमंद है दोस्तों अगर आपको कब्ज रहता है तो आप इन पांच आयर्विक दबा को ले सकते हैं और कब्ज की समस्तर छटकारा पा सकते हैं दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कॉमेंट करके जरूर बताए अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सेर करना ना भूले दोस्तों आप से फिर मिलते हैं अगली वीडियो में आप खुश रहें अपने सिहत का ख्याल लगें